नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे धनु लगन के लिए नवंबर 2019 का जो महीना है वो कैसा रहेगा। और धनु लगन अगर आपके फर्स्ट हाउस में यहाँ नौ नंबर लिखा हो, जैसा कि इस कुंडली में लिखा हुआ है नौ नंबर, तो आपका अगर फर्स्ट हाउस में इस तरह से नौ नंबर है तो आपका धनु लगन है। और अगर आप धनु लगन के हैं या फिर आप धनु राशि के हैं तो भी आप इस वीडियो को देख सकते हैं, पूरा देख सकते हैं। और यहाँ पर हम इस एक गोचर कुंडली ली है हमने इस वीडियो में और इसको हम डिस्कस करेंगे। यहाँ पर नवंबर के अकॉर्डिंग ली गई है ये, तो इसमें जो प्लेसमेंट है वो नवंबर महीने के दौरान जो भी गोचर रहेगा वो दर्शाया गया है। यहाँ पर इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम सबसे पहले चर्चा करेंगे जो गोचरीय व्यवस्था में परिवर्तन हो रहे हैं उनकी। तो सबसे पहले यहाँ बात कर लेते हैं सूर्य की। सूर्य की अगर बात करें तो सूर्य 17 नवंबर तक तुला में रहेंगे, 17 नवंबर के बाद 30 नवंबर तक ये वृश्चिक में चले जाएंगे। और मंगल की बात करें तो मंगल 10 नवंबर से 30 नवंबर तक तुला में रहने वाले हैं। इसके बाद बात करते हैं शुक्र की। शुक्र 7 नवंबर से 30 नवंबर तक तुला में रहेंगे। शुक्र अगर शुक्र की बात करें तो शुक्र 21 नवंबर तक वृश्चिक में रहेंगे और 21 नवंबर से 23 नवंबर यानी बाकी के नवंबर महीने में वो धनु में रहेंगे 10 दिन के लिए। गुरु की बात करें तो गुरु 5 नवंबर को धनु में आ जाएंगे और फिर ये काफ़ी लंबे समय तक धनु में रहने वाले हैं अपनी मूल त्रिकोण राशि में। शनि की बात करें तो शनि धनु में रहेंगे और शनि मार्गी रहेंगे। राहु की बात करें तो राहु मिथुन में रहेंगे और केतु रहेंगे धनु में। तो ये हमने कुछ गोचरीय व्यवस्था के बारे में बात कर ली और इस वीडियो में अब हम आगे बढ़ते हैं। उससे पहले फ्रेंड एक रिक्वेस्ट करेंगे, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, जिससे आपको हमारे जो वीडियो हैं उनका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके। आप नोटिफिकेशन जो आइकन है उसको भी दबा लीजिए। अब आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले देखते हैं आपके फर्स्ट लॉर्ड। फर्स्ट लॉर्ड आपके बनते हैं गुरु, और गुरु आपके फर्स्ट हाउस में आ रहे हैं पाँच नवंबर से, यानी पाँच नवंबर से आपके फर्स्ट हाउस में गुरु आ रहे हैं। तो आपके लिए बहुत अच्छा समय शुरू होगा, बहुत ज़बरदस्त आपको फ़ायदा मिलेगा। आपको हेल्थ से संबंधित और आपके जितने भी शुभ कार्य हैं, शुभ कार्यों से संबंधित आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलने वाला है। आपकी फिजिकल स्ट्रेंथ बहुत अच्छी रहेगी। ये समय एक स्पिरिचुअल लाइफ जीने का भी है और यहाँ पर गुरु की जो दृष्टि रहेगी वो आपके फिफ्थ हाउस पे रहेगी, तो आपकी संतान पक्ष की जो चिंता है वो दूर होगी। आपकी एजुकेशन में अगर किसी भी प्रकार की रुकावटें आ रही थी अभी तक, वो सारी दूर होंगी। प्रेम प्रसंग में यानी कि अफेयर वगैरह में आपको जो है काफ़ी लाभ मिलेगा, आपको सफलता मिलेगी। और इसके अलावा आपका जो है फिफ्थ हाउस से रिलेटेड आपकी जो है क्रिएटिविटी, यानी क्रिएटिविटी का भी फिफ्थ हाउस है तो आपकी क्रिएटिविटी बढ़ेगी। काफ़ी सारे लाभ जो है यहाँ पर आपको मिलने वाले हैं। अपनी मूल त्रिकोण राशि में यहाँ गुरु आ रहे हैं और उसके बाद गुरु आपके सेवन्थ हाउस को देखेंगे। सेवन्थ हाउस को देखेंगे तो यहाँ पर राहु हैं ऑलरेडी और राहु भी उच्च के हैं क्योंकि ये मिथुन में है। और जब भी गुरु सेवन्थ हाउस को देखेंगे तो आपकी अगर अभी तक शादी नहीं हुई तो शादी के योग बनेंगे। इसके अलावा आपकी अगर ऑलरेडी शादी हो चुकी है तो आपकी जो है मैरिज लाइफ बहुत ही अच्छी रहेगी। जीवन साथी के साथ संबंध है वो अभी तक जो प्रॉब्लम चल रही थी पीछे वो सारी दूर होगी और एक बार फिर से आपका जो है अटैचमेंट बनेगा, आपकी एक दूसरे के साथ जो अंडरस्टैंडिंग है वो बहुत अच्छी बनेगी। अगर आप किसी भी प्रकार का बिजनेस करते हैं तो बिजनेस में आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलने वाला है और पब्लिक में आप जो है बहुत ही एक जेंटलमैन के रूप में जाने जाएंगे, एक ज्ञानी व्यक्ति के रूप में जाने जाएंगे। इस प्रकार का आपका कुछ जो है पब्लिक इमेज रहने वाली है। और यहाँ पर हम आगे बात करें तो गुरु की जो दृष्टि है वो रहेगी, नौवीं जो दृष्टि रहेगी ये आपके भाग्य भाव पे, यानी कि जहाँ पे पांच नंबर लिखे हैं वहाँ रहेगी। और यहाँ से जो गुरु हैं वो आपके लक को कहीं ना कहीं बढ़ाएंगे, आपके अपने फादर से बहुत अच्छी बनेगी, फादर से रिलेशनशिप है वो सुधरेंगे अगर ख़राब चल रहे हैं तो, और अगर आपके सामान्य चल रहे हैं तो बहुत अच्छे रिलेशन फादर से बनेंगे। इसके अलावा यहाँ पर आपके नाइन्थ हाउस में जब भी गुरु दृष्टि डालेंगे तो आपके लक को काफ़ी बढ़ाएंगे, आपको भाग्य का साथ मिलेगा और आप जो है किसी धार्मिक यात्रा पर भी जा सकते हैं, कोई लंबी धार्मिक यात्रा हो सकती है। तो ये काफ़ी सारे लाभ आपको इस जो आपकी लगन लॉर्ड की जो प्लेसमेंट है उसी से सारे मिलने वाले हैं। उसके बाद हम आगे बात करते हैं, देखिए फोर्थ हाउस के लॉर्ड भी आपके गुरु बनते हैं। तो अगर इस प्रकार से गुरु का संबंध यहाँ पर किसी भी प्रकार से सूर्य मंगल जैसे ग्रहों से बन रहा है, शुक्र से बन रहा है, तो आप अगर पिछली बार आपने जो अभी तक जो समय रहा है उसमें आपने अगर लोन लेके मकान बनाए हैं तो आपको इस समय में वो जो पैसा है आप चुका पाएंगे। और अगर आपने अभी तक अपना खुद का मकान नहीं बनाया तो वो आपको चांस मिल सकता है एक बार फिर से। और ये निश्चित रूप से आपका जो है अगर आपको और कंडीशन जो है आपकी होरोस्कोप में वो अगर इसको सपोर्ट कर रही हैं तो आपको निश्चित रूप से अपना खुद का मकान भी मिल सकता है इस समय में। आप खुद मकान बना सकते हैं इस समय में। और यहाँ पर हम आगे बात कर लेते हैं आपके सेकंड लॉर्ड की। सेकंड लॉर्ड देखिए आपके फ़र्स्ट हाउस में है और ये जनवरी तक रहने वाले हैं। जनवरी तक जब तक शनि, गुरु और केतु तीनों यहाँ रहेंगे, तब तक आपको जो है थोड़ा एक जो आपका स्वास्थ्य है उसमें कहीं ना कहीं आप थोड़ा सा स्लो रहेंगे, यानी कि स्वास्थ्य खराब नहीं रहेगा, बट आप में थोड़ी सी जो है धीमापन आप में वो ज़रूर रहेगा किसी भी काम को करने में। सीरियस आप रहेंगे, बट आप में थोड़ा सा आलस्य रहेगा। इसके अलावा आप, आपका जो सेकंड लॉर्ड है शनि, वो आपके फ़र्स्ट हाउस में है, तो आप अपने दम पे जो है पैसे कमा पाएँगे, अपनी खुद की मेहनत से पैसे, अच्छे पैसे आप कमा सकते हैं। इसके अलावा स्पिरिचुअल लाइफ के लिए बहुत अच्छा है। आप अगर स्पिरिचुअल लाइन में हैं तो आपको काफ़ी लाभ इस समय में मिल सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पर हम अगर आगे बात करें तो आपके थर्ड हाउस के लॉर्ड भी शनि बनते हैं और थर्ड हाउस के लॉर्ड बनने की वजह से कहीं ना कहीं आपका जो जीवन साथी है, जीवन साथी के साथ आपका कुछ जो है कम्युनिकेशन का कुछ बन सकता है और आपके उनके साथ जो है रिलेशनशिप में कहीं ना कहीं सुधार हो सकता है। और अगर आप कोई बिजनेस करते हैं तो बिजनेस में भी आपको फ़ायदा होगा। इसके बाद हम आगे बात करते हैं यहाँ पे आपके फोर्थ लॉर्ड की। देखिए फोर्थ लॉर्ड आपके फ़र्स्ट हाउस में, इस पे हमने शुरुआत में चर्चा कर ली है वैसे तो फोर्थ लॉर्ड फ़र्स्ट हाउस में है और अपनी मूल त्रिकोण राशि में काफ़ी सारी खुशियाँ आपको यहाँ से देंगे और सभी प्रकार का जो आपका सुख है वो यहाँ से मिलेगा। आपकी माता हैं उनके स्वास्थ्य में सुधार होगा और माता के जो संबंध हैं आपसे बहुत अच्छे रहेंगे और अपने आपके जो परिवार है उसमें खुशियाँ रहेंगी। इसके बाद यहाँ पर आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं फिफ्थ हाउस को। फिफ्थ हाउस पे वैसे गुरु की एस्पेक्ट रहेगी और यहाँ पर आपके जो मंगल हैं इस हाउस के लॉर्ड वो बैठे हैं आपके लाभ भाव में, तो ये बहुत अच्छा है। आपको किसी भी प्रकार का जो लाभ मिल सकता है प्रॉपर्टी से रिलेटेड या आपको कैश जो है मिल सकता है। इसके अलावा अगर आप क्रिएटिविटी जैसे कार्यों से जुड़े हैं तो निश्चित रूप से आपको लाभ मिलेगा। आपको संतान पक्ष की ओर से भी काफ़ी सारी जो है अच्छी खबर मिलेगी। इसके बाद यहाँ देखते हैं हम कि आपके मंगल हैं वो आपके बारहवें भाव के लॉर्ड बनते हैं और मंगल जो है वो आपके इलेवेंथ हाउस में है, तो बहुत अच्छा आपके लिए ये बन रहा है। और कहीं ना कहीं राशि परिवर्तन जैसा भी यहाँ पे एक बन रहा है आपके जो है बारहवें भाव से, और यहाँ से जो अगर हम देखें वो शुक्र और जो मंगल का राशि परिवर्तन बन रहा है यहाँ पर, ये ये काफ़ी अच्छा रहेगा आपके लिए, बहुत अच्छा रहने वाला है। इसके बाद आगे बात करते हैं हम आपके सिक्स्थ हाउस के। सिक्स्थ हाउस के लॉर्ड आपके बारहवें भाव में हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ा सा आपको जो है नेगेटिव रिजल्ट यहाँ से मिलने वाले हैं। वैसे सूर्य के साथ होने से इतने नेगेटिव नहीं रहेंगे शुक्र, और सूर्य के साथ जब तक हैं तब तक आप थोड़ा सा ज़रूर आपके लिए कुछ नेगेटिविटी हो सकती है। इसके बाद हम आगे बात करते हैं, क्योंकि शुक्र आपके इलेवेंथ हाउस के लॉर्ड भी बन रहे हैं और इलेवेंथ का यहाँ पर एक राशि परिवर्तन योग है। देखिए मंगल जो कि आपके बारहवें भाव के लॉर्ड हैं वो आपके इलेवेंथ में है और इलेवेंथ के लॉर्ड आपके बारहवें भाव में। तो ये राशि परिवर्तन योग फिर यहाँ पर सूर्य और बुध के साथ ये बना रहे हैं दोनों अलग अलग, तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा लाभ मिलने वाला है, इसका आपको बहुत ही आपको फायदा मिलेगा। इसके बाद आगे बात करें तो आपको जो सेवन्थ हाउस है, सेवन्थ हाउस के लॉर्ड आपके लाभ भाव में है, यानी कि आपको अपने जो मैरिज लाइफ का पार्टनर है उनसे लाभ मिलेगा और आपको पब्लिक से फायदा होगा इस समय में। इसके अलावा यहाँ पर राहु है, तो राहु यहाँ पर जब भी आते हैं सेवन्थ हाउस में तो अब गुरु की इनके ऊपर एस्पेक्ट है, तो राहु की नेगेटिविटी यहाँ पे ख़त्म हो रही है और आपको काफ़ी सारे बेनिफिट देने वाले हैं। पब्लिक में आपको जो है आपकी इमेज काफ़ी अच्छी रहेगी। इसके अलावा आपको काफ़ी सारा धन लाभ भी इस समय में होगा। इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आपके नाइन्थ हाउस के लॉर्ड। नाइन्थ हाउस के लॉर्ड आपके बनते हैं सूर्य, और सूर्य आपके बारहवें भाव में थोड़ा सा आपको जो है यहाँ पर नेगेटिव होगा, बट ये सूर्य अपने मित्र राशि मंगल की राशि में है वृश्चिक में, जिससे आपको ज़्यादा नुकसान होने की संभावना नहीं लगती है और आपको भाग्य सपोर्ट करेगा क्योंकि आपके नाइन्थ हाउस पर उनकी दृष्टि है गुरु की। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एक बार फिर से बुध पे आते हैं और बुध आपके बनते हैं टेंथ हाउस के लॉर्ड। टेंथ हाउस के लॉर्ड बैठे हैं आपके लाभ भाव में मंगल के साथ। तो प्रॉपर्टी संबंधी विवाद कोई भी अगर है तो आप टाल सकते हैं। आपके बोलने से, आपके बहुत ज़्यादा बोलने से ऐसा कुछ हो सकता है। वैसे आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। प्रोफेशनल लाइफ में भी आपको बहुत सारे लाभ आपको मिलेंगे, बहुत सारे आपको सम्मान मिलने वाले हैं, बहुत सारे आपको जो है पुरस्कार मिल सकते हैं। तो यहाँ पर ये हमने जाना यहाँ पे कि एक जो धनु लगन वाले जो जातक हैं उनके लिए ओवरऑल नवंबर का महीना कैसा रहेगा। तो अगर एक अगर संक्षेप में बात करें इसके लिए तो काफ़ी सारे लाभ आपको मिलने वाले हैं। फिफ्थ हाउस, सेवन्थ हाउस और फिर आपके नाइन्थ हाउस और आपके प्रॉपर्टी हाउस, ये भाव हैं, इनके रिजल्ट आपको बहुत ही पॉजिटिव मिलने वाले हैं और एक आपकी जो पर्सनैलिटी है वो भी बहुत अच्छी निखर कर आएगी लोगों के सामने। और अगर आपके शादी के योग बन रहे हैं, यहाँ पे आपकी शादी के योग बन रहे हैं। और अगर आपकी शादी नहीं हुई अभी तक तो शादी होने के पूरे चांस बन रहे हैं। और अगर आप ऑलरेडी मैरिड हैं तो पहले जो प्रॉब्लम चल रही थी आपकी, आपके पार्टनर के साथ, वो कहीं ना कहीं सॉल्व होगी और आपके संबंधों में मधुरता आएगी। पैसा भी काफ़ी होगा इस समय में, प्रोफेशनल लाइफ बहुत अच्छी गुजरेगी। तो ओवरऑल बहुत ही अच्छा रहने वाला है। नवंबर का जो महीना है वो एक परिवर्तन लेकर आएगा, अचानक एक परिवर्तन लेकर आएगा, क्योंकि आपके लगन लॉर्ड आपके फर्स्ट हाउस में यानी कि आपके लगन में आने के बाद बहुत ही स्ट्रांग हो चुके हैं और ये आपको काफ़ी लाभ यहाँ से देंगे। इसके अलावा यहाँ पर आपको अगर और चीज़ें यहाँ देखें तो ओवरऑल जो है सूर्य और शुक्र बारहवें भाव में थोड़ा सा नेगेटिव ज़रूर है, बट सूर्य तो यहाँ पे अपने मित्र मंगल की राशि में है वृश्चिक में, तो इतना नुकसान नहीं देंगे। और शुक्र ज़रूर यहाँ पर थोड़ा सा जब सूर्य के साथ रहेंगे तो नेगेटिव दे सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, और इस वीडियो में हमने विस्तार से जाना है, काफ़ी अच्छे से मैंने आपको बताया है। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी दबा लें, जिससे आपको हमारी जो नई वीडियो है, लेटेस्ट वीडियो है, उनका नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।